बहतर सेहत के लिए खाना खाते समय याद रखे 5 टिप्स अच्छी डाइट और व्यायाम बहतर सेहत और जीवन के लिए हमेशा लाबकारी होती है लेकिन इसके साथ ही आपके खान पान और जीने का तरीका भी आपकी को काफी हद तक प्रभावित करता है अगर आप अपने स्वास्थय को बहतर बनाना चाहते हैं तो भूजन करने से जुड़े यह 5 सूत्र आपको पता होना चाहिए 1. पहला सूत्र है खाने को चबा चबा कर खाना यह सिर्फ कहने की बात नहीं है बलकि प्रत्यक्ष तोर पर आपकी सेहत पर असर डालती है आयुर्वेद में भी कहा गया है कि हमारे मुव में जितने दांत हैं हर निवाले को उतनी बार यानी 32 बार चबाना चाहिए आप भी कोशिश कीजिए कि ज्यादा से ज्यादा चबा कर खाएं 2. खाना खाने के दौरान पानी बिलकुल न पिएं पानी का सेवन खाना खाने के आधा घंटा पहले वबाद में ही करेंगे तो यह पाचन के लिए भी फाइदे मंद होगा और आपकी सेहत के लिए भी 3. रात के खाने को लेकर सतर्क रहेंगे तो स्वास्थे संबंधी परेशानियां कम होंगी ज्यादातर समस्याएं पेट के कारण होती है और अगर आप देर रात खाना खाते हैं तो वह सही तरीक से पच नहीं पाता जिससे कई स्वास्थे समस्या पैदा होती हैं कोशिश कीजिए सोने से कम से कम दो घंटे पहले ही भूजन कर लें और हलका भूजन लें खाना खाने के तुरंट बाद आइसक्रीम ठंडा पानी आदी का सेवन न करें अन्यथा आपको पाचन समबंदी समस्या वह कब जो सकता है इसका कारण है आपकी पाचन अगनी का समाप्त होना इसका आपकी सेहत पर गलत असर पड़ता है 5. खाने के साथ कभी फलोंका सेवन न करें यह पाचन तंत्र की प्रक्रिया को बिगार कर रख देता है और फिर आपको पाचन वपेट से जुड़ी समस्याएं होती हैं फलोंका सेवन हमेशा भूजन के आधा या एक घंटा पहले ही कर लें वीडियो पसांद आई हो तो लाइक करे, सब्सक्राइब करे और शेर करे वीडियो को अपने फ्रेंड्स में धन्यवाद